नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel A Y T India academy पर। दोस्तों, जो आज की वीडियो है, आज की वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं एक ऑटोमेटेड स्टॉक शीट। इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि हम एक ऑटोमेटेड स्टॉक शीट कैसे बना सकते हैं जिसके अंदर हमें सिर्फ इनवर्ड मटेरियल की एंट्री करनी है, आउटवर्ड या इश्यू मटेरियल की एंट्री करनी है और स्टॉक जो है वह अपने आप मेंटेन होगा। साथ ही साथ जो ये शीट है ये बी ओ एम और full kitting के साथ भी इंटीग्रेटेड है। तो आप लोग अगर इस कॉन्सेप्ट को सही तरीके से समझना चाहते हैं तो वीडियो को जरूर देखिए। चलिए फिर ज्यादा वक्त ना गवाते हुए शुरू करेंगे वीडियो को। Let's start. दोस्तों, आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर स्टॉक शीट आ चुकी है जिसके अंदर हम देख रहे हैं एक इनवर्ड शीट है, एक आउटवर्ड शीट है, एक स्टॉक शीट है। उसके बाद में यहाँ पर हमने एक full kitting शीट बनाई हुई है, एक बिल ऑफ मटेरियल शीट बनाई हुई है, साथ ही साथ एक एफ जी मास्टर शीट बनाई हुई है। अब ये शीट कैसे काम करती है, कहाँ हमें इनपुट डालना है और हमें क्या क्या रिजल्ट मिलेगा, एक एक करके जानते हैं। दोस्तों, जो सबसे पहली शीट है वह है हमारी स्टॉक शीट। स्टॉक शीट के अंदर हमने क्या किया हुआ है, सीरियल नंबर, आइटम, जो हमारे आइटम है, स्टॉक आइटम है, वो सारे स्टॉक आइटम्स यहाँ पर हमने लिखे हुए हैं, जैसे कि grease, Scotch Brite, permanent marker, आपका पेपर क्लिप हो गया, हिंज पिन्स हो गए, बेयरिंग्स हो गए, कॉलेट्स, फिंगर्स, स्टॉपर सेट। तो ये सारे क्या है हमारे यहाँ पर हमने आइटम की डिटेल लिख दी, ठीक है। इसके बाद है हमारा यूनिट ऑफ मेजरमेंट। ये हमारा यूनिट ऑफ मेजरमेंट हो गया कि जो मटेरियल है ये वाला, ये पीसेस में आता है या नंबर्स में आता है, किलो में आता है, मीटर में आता है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट हो गया। इसके बाद है इसकी कैटेगरी कि ये लुब्रिकेंट कैटेगरी का है या किसी आइटम के अंदर ये कंज्यूमेबल कैटेगरी का है या रॉ मटेरियल कैटेगरी का है या बी ओ पी पार्ट्स कैटेगरी का है। तो इसके अंदर आ गई कैटेगरी। इसके बाद हमने लिखा इसका स्टॉक का लोकेशन कि ये वाला जो मटेरियल है मेरा ग्रीस ए पी थ्री, इसको मैंने कहाँ रखा हुआ है, वन ए, वन रो वन जो है वह रैक नंबर है और ए जो है उसका रो नंबर है कि ये वाला मटेरियल मुझे रैक नंबर वन के ए कॉलम के अंदर मिलेगा। इसके बाद हमने यहाँ पर मिनिमम, मैक्सिमम और री ऑर्डर लेवल डिफाइन किए हुए हैं कि मेरा जो सबसे कम इन्वेंट्री लेवल है इस आइटम के लिए वह है टेन पीस। मैक्सिमम मेरा कितना रखना है, मुझे ट्वेंटी पीस रखना है और जब फिफ्टीन पे ये आइटम आएगा तो मैं यहाँ पर ऑर्डर डाल दूंगा।
इसके बाद आता है ओपनिंग बैलेंस या क्लोजिंग बैलेंस प्रीवियस मंथ का। जब भी हम ये स्टॉक शीट को शुरू करेंगे तो हर आइटम का एक ओपनिंग बैलेंस हम यहाँ पर चढ़ाएंगे कि यह वाला जो मटेरियल है दस पीस था, यह भी दस पीस था, यह भी दस पीस था, मान लीजिए यह बीस पीस था, तो हम यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस चढ़ा देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको टोटल सम दिख रहा है, total in, total out, total balance. जैसे कि यह मटेरियल दो सौ पीस बी दो सौ दस पीस इन हुआ, आठ आउट हुआ या इश्यू हुआ और दो सौ बारह पीस मेरे पास बैलेंस रहता है इस मटेरियल का। और आगे जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हमारी डेट वाइज एंट्री है कि इस डेट में इतना मटेरियल इन हुआ, इस डेट में इतना मटेरियल आउट हुआ और बैलेंस जो है वह इतना मटेरियल मेरा रह गया। अब ये जो इन और आउट की जो डिटेल्स हैं आप यहाँ देख रहे होगे, आपको यहाँ दिखाई दे रहा है क्लियरली। ये जो हमारा फॉर्मूला बार है यहाँ पे हमने फॉर्मूलेज लगा रखे हैं। ऐसे ही हमने आउट के अंदर भी फॉर्मूले लगा रखे हैं और बैलेंस के अंदर भी फॉर्मूले लगा रखे हैं। तो इन और आउट और बैलेंस के अंदर कोई भी मैनुअल एंट्री नहीं है कि आप भाई एक अपने सारी डिटेल बना ली, मटेरियल की लिस्ट बना ली, डिटेल डाल दी, उसके बाद पता चला डेट वाइज इन और आउट, इन और आउट, इन और आउट कर रहे हैं। तो इसके अंदर ऐसा नहीं है, यहाँ पे आप कोई भी मैनुअल एंट्री नहीं कर रहे हो। हमने सिंपल सी दो शीट्स बना रखी है, एक मटेरियल इनवर्ड की जिसके अंदर मटेरियल जब जब आएगा उसकी एंट्री इन में करी जाएगी, और एक है मटेरियल आउटवर्ड की, जब जब मटेरियल इश्यू होगा, चाहे वो प्रोडक्शन में हो, मेंटेनेंस में हो, उसकी एंट्री की जाएगी और यहाँ पे स्टॉक मैनेज होता रहेगा। अब वो शीटें कौन सी है हमारी, ये हमारी है मटेरियल इनवर्ड रजिस्टर या इनवर्ड की शीट। इस शीट के अंदर हमने क्या करना है, जितना भी मटेरियल कंपनी के अंदर आ रहा है उसकी एंट्री चढ़ानी है। तो आप यहाँ देख रहे हो कुछ आपको यहाँ पर ड्रॉप डाउन्स दिख रहे हैं, grease, A P three, Scotch Brite, in process, paper clip etcetera. तो ये सारी चीजें कहाँ से लिंक है, ये हमारी स्टॉक वाली शीट से लिंक है। सपोज मैं यहाँ पर एक आइटम डाल देता हूं, पेपर वॉशर। जैसे ही मैं यहाँ पेपर वॉशर ऐड करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ लास्ट में पेपर वॉशर आ गया। एक और एंट्री करके देखते हैं, यहाँ पर हमने यहाँ पे एल्युमिनियम कॉइल ऐड किया तो आप देखिए यहाँ इनवर्ड वाली शीट में एल्युमिनियम कॉइल आ गया। तो ये क्या है, शीटें ऑटोमेटेड चल रही है, एक दूसरे से लिंक है। जो हमारी स्टॉक शीट के अंदर आइटम डले होंगे वही हमें इनवर्ड शीट में दिखाई देंगे। तो सपोज कि हमारी पेपर क्लिप आई, वो हमने क्या किया, उसको ड्रॉप डाउन से सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में वह किस डेट में आई और वो किस डेट में आई, मान लीजिए वह आई चौबीस तारीख की डेट में, चौबीस अप्रैल को हमें वह आइटम रिसीव हुआ। कितना रिसीव हुआ, पंद्रह सौ पीस रिसीव हुआ। किस चलान या इनवॉइस के अगेंस्ट में वह मटेरियल आया। मटेरियल जब आता है तो उसके साथ इनवॉइस आता है या चलान आता है, तो वह आया मेरा one two three four four invoice या चलान के अगेंस्ट में आया। किस सप्लायर से आया वह हमने यहाँ पे डाल दिया, सप्लायर मेरा एबीसी सप्लायर। रिमार्क्स आप लिखना चाहो तो यहाँ लिख सकते हो कि बिल पेंडिंग, भाई ये चलान पे आया है, इसका बिल पेंडिंग है। तो जैसे ही आपने पेपर क्लिप तेईस तारीख में पंद्रह सौ पीस इन किया, यानी कि हमने खरीदा, उसकी परचेज की एंट्री यहाँ पे इनवर्ड की चढ़ाई इनवर्ड रजिस्टर के अंदर, तो वह हमारा स्टॉक शीट में अपने आप उठ के चला जाएगा। अब पेपर क्लिप कहाँ है हमारा, पेपर क्लिप ये रहा हमारा। तो यहाँ पे टोटल इन कितना हो गया, फिफ्टीन हंड्रेड। अब देख लेते हैं क्या ये तेईस तारीख में एंट्री गई है या नहीं गई। तो तेईस तारीख में देखिए पंद्रह सौ पीस इन हो गए, ठीक है। ओपनिंग कितना था इसका, दस पीस, पंद्रह सौ टोटल इन हुए, तो बैलेंस कितना रह गया हमारा, पंद्रह सौ दस पीस। अब यहां देखिए आउटवर्ड में जीरो है, किसी भी डेट में यह मटेरियल मेरा पेपर क्लिप आउट नहीं हुआ है। अब मैं क्या करूंगा, पेपर क्लिप की एंट्री करूंगा आउटवर्ड शीट के अंदर। आउटवर्ड शीट क्या है, बेसिकली मटेरियल इश्यू रजिस्टर है। जो जो मटेरियल आप किसी डिपार्टमेंट में इश्यू कर रहे हो उसकी एंट्री आप आउटवर्ड रजिस्टर के अंदर करोगे। तो यहां पे हमने सिलेक्ट किया पेपर क्लिप, ठीक है, इसकी हमने एंट्री चढ़ा दी आज की डेट में, ठीक। इश्यू किसको किया हमने, करण को किया। कितने पीस दिए इसको, हजार पीस दिए। इश्यू स्लिप क्या थी इसकी, जीरो जीरो थ्री, ठीक है। रिमार्क्स अगर आप लिखना चाहो तो यहां लिख सकते हो कि ये प्रोडक्शन में हमने दी है। तो आपने पेपर क्लिप तेईस तारीख में सौ पीस इश्यू कर दिए करण को। अब देखते हैं ये हमारी स्टॉक शीट में गया या नहीं गया। ये रहा हमारा यहाँ पेपर क्लिप, तो यहाँ सौ पीस टोटल आ गए। अब देख लेते हैं तेईस तारीख में ये दिखाता है या नहीं दिखाता। तो तेईस तारीख में देखिए यहाँ पे सौ पीस हमारे आउट हो गए, बैलेंस रह गया फोर्टीन हंड्रेड टेन, ठीक है। तो इस तरीके से ये दोनों शीटें हमारी ऑटोमेटिक चल रही है, इनवर्ड और आउटवर्ड शीटें। इनके अंदर जब जब मटेरियल परचेज होगा store के अंदर आएगा उसकी एंट्री करी जाएगी, आउट के अंदर जब जब मटेरियल इशू होगा उसकी एंट्री करी जाएगी, और आपका जो ये स्टॉक वाली शीट है इसके अंदर ऑटोमेटेड स्टॉक हमारा मेंटेन होता रहेगा, ठीक। ये यहाँ पे कॉन्सेप्ट हमारा खत्म हो गया स्टॉक को मैनेज करने का।
अब जानेंगे कि इसके अंदर मैंने full kitting कॉन्सेप्ट या बी ओ एम जो होता है, बिल ऑफ मटेरियल कॉन्सेप्ट को कैसे इंटीग्रेट किया हुआ है। जिन लोगों ने मेरी full kitting या बी ओ एम की वीडियो नहीं देखी है उनको ऊपर लिंक दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप बी ओ एम या full kitting की वीडियो देख सकते हो। बेसिकली जो बी ओ एम है, सपोज मेरे को ये पेन बनाना है तो इस पेन के अंदर क्या क्या मटेरियल लगेगा, कितनी क्वांटिटी में लगेगा। सपोज उसके अंदर एक कैप लगना है, एक निप लगनी है, एक उसके अंदर रिफिल लगना है, एक बॉडी लगेगी उसकी, एक प्लास्टिक का उसके ऊपर कवर चढ़ेगा, एक उसका फाइनल पैकिंग बॉक्स बनेगा। तो ये सारे क्या आइटम हो गए उसके बिल ऑफ मटेरियल के अंदर, ये आइटम्स हो गए जो किसी पेन को बनाने के लिए चाहिए। अब दिक्कत क्या आती है, खास तौर पे असेंबली वाली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के अंदर, जैसे कोई अपना प्रोडक्ट बनाते हैं, कोई अपना फैन बना रहा है, कोई अपनी लाइट बना रहा है, कोई कूलर बना रहा है, कोई अपनी मशीन बना रहा है, तो वहां आपने स्टॉक तो मैनेज कर लिया। कोई आइटम आपके पास सौ पीस है, कोई आपके पास हजार पीस है, कोई पांच सौ पीस है, और वही आइटम किसी में प्रोडक्ट के अंदर दो पीस लगेंगे, किसी में तीन लगेंगे, किसी में चार लगेंगे। तो जब आप प्लानिंग करने के लिए जाते हो, प्रोडक्शन प्लानिंग लेते हो कि मुझे ये पाँच सौ पीस बनाने हैं, तो बहुत सारे मटेरियल शॉर्ट पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से आपका प्लान प्रॉपर नहीं हो पाता, लाइन स्मूथली नहीं चल पाती। उसी पर्पज से ये शीट को मैंने डिजाइन किया है, जिसके अंदर आप क्या करेंगे, एक बार सारे अपने जितने एफ जी हैं उनको ऐड कर देंगे। जैसे हमने यहाँ ऐड किया machine model A, F G वाली मास्टर शीट के अंदर हमने डाल दिया मशीन मॉडल ए, इसका यूनिट ऑफ मेजरमेंट है पीसेस, और ये डाल दिया हमने हैंड ग्राइंडर मॉडल बी। ये तो हो गया एफ जी कि मेरे पास ये दो टाइप के मटेरियल हैं जो मैं बनाता हूं, फिनिश गुड है जो मैं बनाता हूं। इसके बाद आ जाते हैं हम बॉम के ऊपर या बिल ऑफ मटेरियल के ऊपर। बिल ऑफ मटेरियल क्या है, बेसिकली आप यहां देख पा रहे हैं, यहां लिखा हुआ है F G name A A A, फिर शुरू हो जाता है बी बी बी। तो ये जो मेरी एफ जी की लिस्ट है ये कहां से लिंक है, ये एफ जी वाली जो मास्टर शीट है यहां से लिंक है। जैसे ही आप वहां पे कोई नया एफ जी ऐड करोगे, यहाँ पे ड्रॉप डाउन के अंदर नया एफ जी आ जाएगा। तो हमने क्या सिलेक्ट किया, मॉडल ए मशीन। अब मॉडल ए मशीन के अंदर मेरे पास जो स्टॉक के अंदर आइटम्स हैं वो यहाँ पर आ गए सारे ड्रॉप डाउन से, जो हमने वहां ऐड किए थे सारे आइटम मेरे पास ड्रॉप डाउन से आ गए। तो ये मॉडल ए के अंदर ये चार आइटम लगते हैं, ये दस पीस लगते हैं, ये एक पीस लगता है, ये तेरह पीस, ये दो पीस, ये पांच पीस। और जो मॉडल बी है मेरी मशीन, उसके अंदर ये वाले आइटम लगते हैं, इतनी इतनी क्वांटिटी में लगते हैं।
अब जो full kitting कॉन्सेप्ट है वो हमें बताएगा कि जब हम प्लानिंग करें तो हर चीज की किट पूरी होनी चाहिए, प्रोडक्ट की किट पूरी होनी चाहिए कि मेरा जो प्रोडक्ट है ऐसा ना हो किसी फाइनल स्टेज पे जाकर के अटक जाए कि पैकिंग बॉक्स ही नहीं है और मैंने उसकी प्लानिंग ले ली, पैकिंग बॉक्स आएगा दस दिन बाद और मटेरियल मेरा पैकिंग के लिए वेट कर रहा है। तो ये इस काम आता है full kitting और बी ओ एम कॉन्सेप्ट। तो हमने यहाँ पे क्या किया, किस एफ जी के अगेंस्ट में क्या क्या आइटम लगेंगे, कितनी क्वांटिटी में लगेंगे, वो हमने लिख दिया। अब इसके हिसाब से हम देखेंगे full kitting शीट में कि हमें फुल जो full kitting शीट है वो क्या रिजल्ट देने वाली है स्टॉक को मैनेज करके और बी ओ एम शीट को आपस में लिंक करने से हमें क्या ऑटोमेटेड रिजल्ट मिलेगा। तो जैसे आप देख रहे हो अभी यहाँ मॉडल ए सिलेक्ट है, मैं अभी मॉडल बी कर देता हूं। यहाँ पर जैसे ही मैंने मॉडल बी किया तो आप देख रहे हो आइटम सारे चेंज हो गए। ठीक है, जैसे ही मैं फिर से यहाँ पे मॉडल ए करूंगा तो यहाँ आइटम फिर से चेंज हो जाएंगे। तो हमने क्या करनी है, हमने प्लानिंग करनी है। किसकी करनी है, मॉडल ए की। और कितने पीस बनाने हैं, हमने यहाँ पर बनाने हैं पाँच सौ पीस। ठीक है, जितने पीस आपको बनाने हैं आप यहाँ डाल दोगे कि मुझे यहाँ पाँच सौ पीस बनाने हैं। ठीक है, अब यहाँ पे लिखा आ गया कि मॉडल ए के अंदर ग्रीज लगेगी, स्क्रॉच ब्राइट लगेगा, परमानेंट मार्कर लगेगा, पेपर क्लिप लगेगा। अब कुछ लोग इसमें ज्ञान देने ना लग जाए कि मशीन में ये पार्ट कहाँ से लगेंगे। तो ये क्या है, एक रैंडम आइटम नेम लिखे हुए हैं कि भाई मॉडल ए मशीन में ये चार चीजें लगती हैं। तो ये ना बोले जी मार्कर का क्या काम मशीन में, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दो। कॉन्सेप्ट को आपको समझना है, यहाँ पे रट्टा मारने वाला काम नहीं है कि रट्टा आपको लगवाया जाए, कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। तो ये चार चीजें लगेंगी। क्वांटिटी पर पीस, यानी कि एक आइटम के अंदर ग्रीस जो लगेगी वह हमारी दस पीस लगेगी, स्क्रॉच ब्राइट एक पीस, परमानेंट मार्कर तेरह पीस, पेपर क्लिप दो पीस लगेंगी। अब इसने क्या किया, स्टॉक शीट से लोकेशन उठा ली कि ग्रीस मेरी वन ए के अंदर है, स्क्रॉच ब्राइट वन ए में है, परमानेंट मार्कर टू बी में है, पेपर क्लिप मेरी फोर डी के अंदर है। अब क्वांटिटी रिक्वायर्ड आ गई। क्वांटिटी रिक्वायर्ड क्या हो गई, ग्रीस अगर दस लग रहे हैं, पांच सौ में कितने लगेंगे, पांच हजार। सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दिया, ये पांच सौ पीस लगेंगे, ये पैंसठ सौ लगेंगे, ये हजार पीस मेरे लगेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आ गया भाई अवेलेबल आपके पास ये दो सौ बारह पीस है, ये दस पीस है, ये दस पीस है, ये चौदह सौ दस पीस है। तो आप कितने नेगेटिव हो यहाँ पर, सैंतालीस सौ अट्ठासी पीस और चाहिए इनको। अगर हमें पांच सौ पीस तैयार करने हैं, ये चार सौ नब्बे पीस चाहिए, ये चौसठ सौ नब्बे पीस चाहिए और ये चार सौ दस पीस मेरे पास सरप्लस में है। तो सिर्फ एक आइटम सरप्लस पे है पांच सौ पीस की प्लानिंग करने के लिए। अब मैं कैसे प्लानिंग करूं, तो इसने एक झटके में बता दिया कि भाई आपके पास आइटम ही नहीं है ये प्लान करने के लिए। ठीक, अब इसको वैल्यू को चेंज करके देखते हैं। हमने इसको कर दिया दस पीस, तो दस पीस के हिसाब से क्या आ गया कि भाई ये वाला मेरे पास सरप्लस है, ये बिल्कुल एग्जैक्ट है, ये पीस मेरे पास परमानेंट मार्कर कम है और ये भी मेरा सरप्लस है। अब मैं अगर एक इसको एक पीस कर दूं कि सिर्फ मुझे एक पीस बनाना है, तो भी ये वाला आइटम मेरा कम है, यानी कि ये मटेरियल मैं प्लानिंग में अभी ले ही नहीं सकता। पहले मेरे को अपनी जो स्टॉक है उसको मैनेज करना होगा, उसको फुलफिल करना होगा, तभी मैं इस मटेरियल को प्लानिंग के अंदर ले पाऊंगा। अब हम यहाँ पे एक बार चेंज करते हैं, मॉडल बी देखते हैं, क्या पता मॉडल बी में बना पाऊं। तो मॉडल बी भी नहीं मैं बना सकता एक पीस। एक पीस बनाने के लिए ये वाली मेरे पास सरप्लस है, ये भी सरप्लस है, तीसरा आइटम भी सरप्लस है, लेकिन जो चौथा आइटम है फिंगर बॉल वो नेगेटिव में है, यानी कि मेरे को पंद्रह पीस और चाहिए तब जाके मैं एक पीस की प्लानिंग ले पाऊंगा। तो यहां से बड़े ही आसानी से क्लियर हो गया कि मैं इस ऑर्डर को अभी एग्जीक्यूट नहीं कर सकता जब तक कि मैं स्टॉक को मैनेज ना कर लूं। तो ये फायदा है आपका स्टॉक को मैनेज करने का, उसको बॉम्ब से लिंक करने का और साथ ही साथ उसको full kitting के साथ लिंक करने का। तो दोस्तों अगर आपको ये वाली शीट रेडीमेड चाहिए, एक तो तरीका है मैंने आपको बता दिया, आप इसमें से देख करके बना सकते हो। दूसरा तरीका क्या है कि आप इसको बाय कर सकते हो। बाय करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको नीचे लिंक दिख रहा होगा, उस लिंक पे जाइए। तो इसको मैंने एक कोर्स बना करके अपनी ऐप के ऊपर डाला हुआ है, बहुत ही नॉमिनल चार्जेस है, वहां से जाकर के आप इस शीट को सीधा सीधा डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड जब आप करोगे तो ये शीट आपको जिप फाइल फॉर्मेट में मिलेगी। किसमें मिलेगी? जिप फाइल फॉर्मेट में। अब कई लोग जिप फाइल को अनजिप नहीं कर पाते। जिप का मतलब होता है ना चेन, तो जिप फॉर्मेट क्या होता है, चेन लगी हुई होती है ताकि उसमें कोई वायरस वगैरह ना आ सके, इसलिए हमारी ऐप के ऊपर इतने फॉर्मेट है अभी वो सारे जिप फॉर्मेट के अंदर अपलोड होते हैं। तो उसको अनजिप करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, हमें चाहिए होता है जिप फाइल एक्सट्रैक्टर या dot R A R extractor. तो आप सीधा सीधा ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री होता है, ऑनलाइन मिल सकता है और ज्यादातर कंप्यूटर्स पे ऑलरेडी अवेलेबल होता है, मोबाइल्स पे भी होता है, नहीं है तो आप डाउनलोड कर लीजिए। तो इस फाइल को आप आसानी से एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। एक चीज और मैं आपको बता दूं, ये विन ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के दो हज़ार तेरह अबव वर्जन के अंदर ही फॉर्मेट काम करेगा या गूगल शीट्स के अंदर काम करेगा। अगर आप इसको दो हज़ार सात, दो हज़ार तीन में चलाने लग जाओ तो नहीं काम करेगा।
तो अब अगर आप अभी भी दो हज़ार सात वर्जन के अंदर काम कर रहे हो और ऑलरेडी बहुत पीछे वाला वर्जन यूज कर रहे हो, अभी काफी लेटेस्ट वर्जन आ चुके हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी वन वर्जन तक आ चुका है और ऑफिस थ्री सिक्सटी फाइव भी आ चुका है। तो ये पुराने वर्जन में काम नहीं करेगा। कौन सा वाला? full kitting वाला जो है वो नहीं करेगा, full kitting वाला। बाकी सारी चीजें एग्जैक्टली परफेक्टली काम करेंगी, चाहे पुराना वर्जन हो या नया वर्जन हो। तो आपको अगर ये रिक्वायरमेंट है तो आप नीचे जो लिंक दिया गया है उस पर जाकर के इस कोर्स को ले सकते हो। ये फॉर्मेट आपको मिल जाएगा और वहां आपको और भी डिटेल में बताया गया है कि इस शीट को कैसे कैसे यूज करना है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपके काम आएगी और आप बेहतर तरीके से स्टॉक को मैनेज कर पाओगे अपने store के अंदर। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें। धन्यवाद।